aamras यानी समर स्पेशल एक मैंगो से बनाने वाले इंडियन डेजर्ट जो सभी को अच्छा लगता है। और उसके साथ ठंडे ठंडे aamras के साथ अगर गर्मा गर्म puri मिल जाए तो क्या बात है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ aamras, उसके साथ puri यानी raspuri की रेसिपी। होप आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही अच्छा लगने वाले हैं। Guys welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ aamras यानी raspuri की रेसिपी। तो इसके लिए मैंने लिया है ये मैंगो। आप लोग कोई भी मैंगो ले सकते हो, बट ध्यान रखना है कि वो मीठा हो। और उसके साथ ये मैंने चीनी भी लिया है। चीनी ज़्यादा यानी शुगर ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि जो मैंगो है वो ऑलरेडी बहुत मीठा है। और साथ में ही ये फोर इलायची को मैंने ऐसे इलायची की सीड जो है उसको ले लिया है। अब देखिए एक मिक्सिंग जार ले लिया है और उसमें जो भी मेरे मैंगो के पीसेस थे उसको डाल दिया है। और अगर आप लोग चाहते हो तो इसमें थोड़ा मिल्क भी ऐड कर सकते हो, बट विदाउट मिल्क भी बहुत ही अच्छा ही लगते हैं ये रेसिपी। और ठंडा ठंडा aamras के साथ puri तो बहुत ही अच्छा लगते हैं। देखिए मैंने मैंगो डाल दिया है। उसके बाद इसमें डालूंगी टू टेबलस्पून शुगर, क्योंकि जो मैंगो थी वो ऑलरेडी मीठा ही थी तो इसीलिए मैंने टू टेबलस्पून ही डाल दिया है। और साथ में ही जो इलायची है उसको भी डाल दिया है और इसको ब्लेंड करूँगी अभी। और ब्लेंड करने के बाद देखिए ये तैयार हो गई है और इसको मैं एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लिया है। और देखिए ये कितना गाढ़ा हो गई है और इलायची भी दिख रहे हैं, बहुत ही अच्छा लगता है इसके इलायची की फ्लेवर इसके साथ। और देखिए ये कितना गाढ़ा भी हो गया है। आप लोग चाहो तो वाटर भी ऐड कर सकते हो। और इसको मैं अभी वन आवर के लिए फ्रीज़ में रख दूंगी ठंडा होने के लिए। और अभी आते हैं पूरिया की बारी। और puri के लिए मैंने यहाँ लिया है ये गेहूं के आटा यानी व्हीट फ्लोर, और साथ में ही यूज़ करूँगी सेमोलिना यानी सूजी। सूजी मैं ये इसमें ऐड करूँगी वन कप गेहूं के आटा के साथ टू टेबलस्पून सूजी ऐड करूँगी, क्योंकि सूजी सूजी जो है उसको ऐड करने से ये क्रिस्पी बनते हैं। साथ में ही अजवाइन और थोड़ा नमक भी ऐड कर लिया है। और लास्ट में इसमें मैं थोड़ा हाफ टेबल स्पून डाल दिया है रिफाइंड वेजिटेबल ऑयल। और अभी इसको अच्छे तरह से गूंद लूँगी। आप सभी लोग जानते ही हो कैसे पूरियाँ बनाते हैं, तब भी मैंने इसको दिखा दिया है। देखिए इसको पानी के साथ मैंने मिक्स करके अच्छे से गूंद लिया है।
देखिए मेरी जो डो थी वो आटा की वो ऑलमोस्ट तैयार हो गई है और इसको मैं आधे घंटे के लिए ऐसे सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। और उसके बाद देखिए मैंने इसकी छोटे छोटे ऐसे बॉल्स बना लिया है puri के लिए और उसके बाद इसको अच्छी तरह से बेल लूँगी बेलन की मदद से और बन जाएंगे हम लोगों की पूरियाँ। और अभी आप लोगों को दिखाती हूँ, देखिए इस साइज़ की पूरियाँ ही बेस्ट होता है। और अगर आप लोग चाहो तो इससे थोड़ा छोटा भी बना सकते हो और बड़ा भी कर सकते हो। और जब सूजी ऐड कर, करते हो तो पूरियाँ जो है वो बहुत खस्ते बनते हैं और बहुत टाइम तक ये पूरा क्रिस्पी ही रहते हैं। और देखिए ये मैंने सभी पूरियों को ऐसे ही बेल लिया है। अभी बारी है इसको इन सभी को तलने की। और देखिए मैंने फर्श थोड़ा चेक कर लिया है ऑयल में आटा दो वन पीस डालकर कि गर्म हो गई कि नहीं, ये हो गई है परफेक्टली। अभी मैं अपनी जो पूरियाँ हैं उसको एक एक करके सभी पूरियाँ को ऐसे ही तल लूँगी। देखिए मेरी पूरियाँ जो थी वो तैयार हो गई है और साथ में ही जो फ्रिज में रखा था रस, aamras, वो भी मैंने बाउल में सर्व कर दिया है। और देखिए देखने में कितना डिलीशियस लग रहे हैं। और आप लोग भी इस टाइम पे यानी इस मैंगो के सीज़न में इस रेसिपी को ज़रूर खाइए। ये किड्स के बहुत ही फेवरेट होते हैं और खाने में भी बहुत अच्छा लगते हैं। चिल चिल aamras के साथ गर्मा गर्म पूरियाँ। तो कैसा लगा मेरी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइए और आगे भी मेरी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलिए। तो फिर मिलती हूँ मेरी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay happy and stay healthy.